नमस्कार, Voter Ke Saath Reporter कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है और मैं फिलहाल हूं अलवर ग्रामीण विधानसभा के अकबरपुर गांव में। यहां पर मतदाता से बात करने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से यहां उनके जो पांच साल जो विधायक और सांसद रहे हैं, सांसद बालक नाथ का क्या कार्यकाल किस तरीके से रहा है, क्या जनता की उम्मीदों पर खरे उतर पाए या नहीं। जी आइए बताते जी, आप बताएं कि जो आ, सांसद का पांच साल का कार्यकाल है उससे आप संतुष्ट है, किस तरीके से जो काम है वो हो पाए हैं?
बहुत बढ़िया कार्यकाल रहा है मोदी जी के नेतृत्व में, बहुत अच्छा काम किया है।
हाँ।
हमारे पुराने सांसद जो अभी वर्तमान में सांसद बाबा बालकनाथ जी और अब विधायक हैं।
हाँ। क्या क्या ऐसे तीन काम गिना सकते हैं जो आपके यहाँ के क्षेत्र के लिए किए हैं उन्होंने, कुछ जान ऐसा कुछ जानकारी में है?
हमारा ये अभी रोड पास करवा दिए, ये नेशनल हाईवे जो ये अभी बनने जा रहा है, चुनावों के बाद इसकी मंजूरी आ गई है। सबसे बड़ा काम तो ये करवा दिया।
अलवर का जो मिल्क केक है वो प्रसिद्ध माना जाता है। आप देख सकते हैं कि खुद किस तरीके से जो मिल्क केक है उसको बना रहे हैं। मिल्क केक जो है वो अलवर की शान मानी जाती है, लेकिन एक मिलावट का जो दंश होता है उसके नाम से भी बदनाम होता है, तो उसको किस तरीके से देखते हैं आप?
हमारे यहाँ तो शुद्ध काम किया जाता है, जैसा काम होता है हमारे यहाँ कोई मिलावटी का काम नहीं है। जैसे मोदी जी की देश में पहचान है, ऐसे हमारे अलवर की कलाकंद की पहचान है अलवर में।
जी, इनका कहना है कि अलवर के कलाकंद की पहचान है और हमारे साथ मौजूद है। तब आप किसान हैं, यहाँ किस तरीके की जो सरकारें वादा करती है किसानों के नाम पे राजनीति होती है कांग्रेस या बीजेपी, क्या आम किसान को बिजली पानी की जो मूलभूत सुविधाएं वो पूरी हो पाती है?
को, कोई सुविधा ना है, कोई सुविधा ना है। बिजली से तीन तीन दिन परेशान रहे जमींदार।
एम एस पी पे गेहूं की खरीद पहले की जा रही है, जबकि सरसों का उत्पादन हो चुका है, गेहूं के अभी उत्पादन आया ही नहीं है।
अब सिरसों में का है, सिरसों में अब थोड़ा दिन पहले सात हजार छह हजार भी क्या अड़तालीस सौ बिक्री है।
तो कहीं ना कहीं किसानों का जो असली जो दर्द है दर्द है वो सामने आ रहा है। कि आप बताएं कि आप किस तरीके से देखते हैं सांसद के जो पांच साल का जो कार्यकाल है उसको?
बहुत सुंदर कार्यकाल बीता है और मोदी जी के जो नेतृत्व में जो आज जो देश की जो छवि है पूरी दुनिया के अंदर है, वो एक बहुत ही अच्छी और सराहनीय है।
सांसद के काम की दिल्ली एन सी आर का अलवर आता है, क्या इसका फायदा मिल पाया है?
बिल्कुल बिल्कुल। आज यदि हम तो लोकल में हमारे गांव की बात करें तो बहुत सारे बढ़िया सा हॉस्पिटल तैयार है और बराबर ऐसी कोई दिक्कत नहीं। जो मोदी
अलवर से दिल्ली के लिए कोई ट्रेन की बात करें तो कोई पैसेंजर ट्रेन ना बीजेपी ला पाई है ना कांग्रेस ला पाई है।
तो ये भी आ जाएंगे, बाकी ट्रेन तो दिल्ली के लिए बहुत सारी है, हर दस बीस मिनट में ट्रेन अलवर से है।
जी, इनका कहना है कि आ जाएंगे। जी आप बताएं, आप बुजुर्ग हैं, आपने राजनीति का एक लंबा सफर देखा है, राजनीति में ये जो दौर होता है वादे आरोप प्रत्यारोप, आप किस तरीके से देखते हैं इसको, विकास को?
ऐसा है कि पहले जो कांग्रेस की सरकार थी उसमें हमें जो कार्यकर्ते थे और इसमें सबसे बढ़िया हमारे जो थे, पहले शुरू में ईश्वरलाल सैनी था, नटवर सिंह जी थे, पायलट साहब थे जो गुजर गए, ये कार्यकर्ता की पहचान थी इनके पास में। लेकिन अब के जो मतलब जैसे मंत्री बने हैं टीकाराम जूली जी हैं, हम शुरू से जिला परिषद से चुनाव लड़े थे शुरू में, जब से आज तक कार्यकर्ता में थे। लेकिन ये कार्यकर्ता क्या करता है, कार्यकर्ता मेहनत करता है, घर में से वोट निकाल के लेकर आता है। फिर कार्यकर्ता का कोई ट्रांसफर का भी काम पड़ जाता है तो ये मंत्री डेढ़ डेढ़ साल दो दो साल लगा देते हैं, मतलब ट्रांसफर ही नहीं होता है। तो इसलिए हमने मतलब इसको ये सोचा कि भाई इस कांग्रेस में काम नहीं होता है, ये सिर्फ क्या है मीठी जबान से बोलते हैं और काम कुछ करते नहीं है कार्यकर्ता हुए। इसलिए मैंने छोड़ के, हमने तो मोदी जी की सरकार जो देखी है कांग्रेस में रहते हुए, आपके जो चुनाव आए थे जयराम जाटव हमारे यहाँ से लड़ा था, तभी से मैंने बीजेपी ग्रहण कर ली मतलब। और
जी, इनका कहना है कि जो इनकी जो कांग्रेस में कार्यकर्ता की पहचान नहीं है, उनके काम नहीं होते हैं। जी सरपंच साहब, आप किस तरीके से देखते हैं, आपने बीजेपी का शासन भी देखा है, कांग्रेस का भी देखा है, तो किस तरीके से देखते हैं जनता के जो ग्रामीण?
देखो, मैं तो मेरी जो सोच है वो विकास की सोच है और मैं तो आम जनता से भी अपील करूंगा कि जो विकास कराए हमारे क्षेत्र का एम पी में वोट उसको दें। ये हमारे अलवर जिले का सौभाग्य है कि बीजेपी ने एक बड़े कद का नेता को हमारे यहाँ से प्रत्याशी बनाया, जिससे उम्मीद है कि जिले के विकास को चार चांद लगेंगे। इसलिए मेरी तो आम जनता से भी अपील है कि विकास को देखते हुए डॉक्टर भूपेंद्र यादव को वोट दें, क्योंकि अभी जैसे ये वन एवं पर्यावरण राज्य मंत्री थे तो ये जो नटनी का बारा से थाना गाजी एलिवेटेड रोड का काम पिछले कई वर्षों से अटका हुआ था, इन्होंने एक झटके में इसकी डी पी आर बनवा दी और सैंक्शन के लिए भिजवा दिया। इन्हीं की सिफारिश पे बाबा बालकनाथ ने जो आवेदन इनको किया था नटनी का बारा से ढाई पेड़ी रोड, वो स्वीकृत हो चुका है, टेंडर उसके लग रहे हैं। तो मैं तो ये कहता हूँ कि विकास को देखना चाहिए अलवर जिले को और विकास के लिए डॉक्टर भूपेंद्र यादव को वोट देना चाहिए।
जी, इनका कहना है कि जो इलाका है अलवर ग्रामीण का, सरिस्का का जो एलिवेटेड रोड है और अलवर से नटनी का बारा का जो रोड है, जो वर्षों से वो समस्या बनी हुई थी, उसका आ, कोई भी सरकार उसको नहीं बना पा रही थी, लेकिन अब उसकी डी पी आर बन गई है और वित्तीय स्वीकृति मिल गई है। तो आप भी लोकल हैं, क्या हिंदू मुसलमान की बातें करते हैं, चुनाव होगा तो यही एक दौर चलेगा, आप किस तरीके से देखते हैं जो स्थानीय भाईचारा है उसको बनाए रखने के लिए?
सर ऐसा है कि हमने जो नफरत की हवा चली है ना, क्या ना हिंदुस्तान को नाश कर दो, वो होगा ऐसी ऐसी चली तो।
युवा हमारे साथ मौजूद है, आप देखते हैं पिछले दिनों भर्ती को लेकर के बहुत सारे हुए, इतनी सारे भर्ती घोटाले हुए हैं।
बिल्कुल, जो वर्तमान पिछले सरकार जो कांग्रेस सरकार थी उसमें जो सभी को पता है कि युवाओं के साथ कितना छल हुआ है। जो बच्चे खून पसीने की कमाई से कहीं जयपुर तैयारी कर रहे थे, कहीं दिल्ली में तैयारी कर रहे थे, वो जो मेहनत जो मेहनत कर रहे थे बच्चे, उनका कहीं कोई सिलेक्शन नहीं हुआ। और जो फर्जी तरीके से पैसे और घूस लेके जो उनकी सरकार के जो मंत्री थे उन्होंने घोटाले करके अपने रिश्तेदारों को डोटासरा का तो पूरा पूरा खानदान और रिश्तेदार ही सारे ऑफिसर बन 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 गए। और जो हम वर्तमान में जो नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार चल रही है, उन्होंने जिन मुद्दों पर दोनों सरकारें जो राजनीति करती थी, कांग्रेस सरकार भी करती थी, उन मुद्दों को खत्म किया है नरेंद्र मोदी जी ने। जैसे राम मंदिर का मुद्दा खत्म कर दिया, राम मंदिर बना दिया, तीन सौ सत्तर खत्म करके वहां से जम्मू कश्मीर से खत्म कर दी। अब ऐसे मुद्दे छोड़े ही नहीं जिन पे कांग्रेस पार्टी राजनीति करेगी।
बड़ी समस्या यहाँ जो अलवर में है वो पानी की समस्या है। आप किस तरीके से देखते हैं ई आर सी पी को लेकर के बड़ी राजनीति होती है?
ई आर सी भी पास करवा दी गई है हमारे मंत्री द्वारा, और ऐसी पानी की समस्या नहीं। जल घर घर जल योजना जो नल का था वो भी हमारे यहाँ पूरा चल रहा है काम, और पूरा हो चुका है, टंकी बन गई है, लाइन डल गई है।
जी हो गए। कुछ और लोग मौजूद हैं, दुकानदार हैं, उनसे बात करते हैं। जी आप बताएं कि आप यहाँ जो है खेती किसानी के लिए आप जो बीज और ये बेचते हैं, कितना जो सरकारें आती हैं जाती हैं, इसका आम जनता और किसानों पर कितना फर्क पड़ता है?
देखो, मोदी जी के नेतृत्व में अच्छा काम हो रहा है, एम एस पी भी अच्छी है, किसान अपनी एम एस पी पे माल बेचे, पैदावारी बढ़िया हो रही है। पानी की थोड़ी समस्या है तो वो धीरे धीरे कम हो जाएगी।
यहाँ जो स्थानीय सांसद रहे हैं, पहले चांदनाथ थे, फिर बालकनाथ हैं, उससे पहले भंवर जितेंद्र सिंह रहे हैं। बड़ी बातें होती हैं, बाहरी और स्थानीय को लेकर के भी राजनीति होती है, आप किस तरीके से देखते हैं?
देखो, हमारे यहाँ पिछले काल में बाबा बालकनाथ ने अच्छा काम किया है। हमारा यह दो सौ अड़तालीस ए एन एच दो सौ अड़तालीस ए रोड है, इसको पास करवा दिया है। अब कुछ ही टाइम बाद ये बनना चालू हो जाएगा। अलवर से यहाँ नटनी का बारह तक डिवाइडर रोड बनेगा। इससे क्या है, जो एक्सीडेंट वगैरह खतरा है वो भी कम होगा।
जी सरिस्का यहाँ एक बड़ा पर्यटक स्थल बन सकता है, उसको लेकर के बातचीतें होती है। सर सरिस्का है वो अलवर जिले का शान माना जाता है, क्या आपको लगता है सरिस्का का जितना विकास हुआ होना चाहिए वो हो पाता है?
नहीं, ज़्यादा तो विकास नहीं हुआ। मेन तो ये रोड की समस्या थी जो अभी हल हुई है। अब लगता है कि हमें अभी सरिस्का का थोड़ा विकास होगा। मेन समस्या पानी की और बिजली की है। जैसे किसानों को, हमको अगर आठ घंटे दिन में अगर लाइट मिल जाए तो किसानों को फायदा होगा। तो हम तो सरकार से यही अपेक्षा रखते हैं कि लाइट टाइम पे मिले, समय पे मिले, जिससे रात को सर्दियों में ना पानी देना पड़े खेतों में, दिन में लाइट मिलनी चाहिए,
सरिस्का को लेकर के बड़ी योजना बने, पर्यटक रोजगार,
पर्यटक बने, जिससे फिर हमारा भी यहाँ थोड़ा ज़्यादा काम बढ़ेगा, ज़्यादा पर्यटक आएंगे तो। अब रोड का काम चालू हो रहा है, देखो कब होता है। अगर रोड का काम चालू हो जाए तो ऑटोमेटिक ज़्यादा आएंगे तो यहाँ फिर काम बढ़ेगा हमारा।
जिस तरह के कहा है कि सरिस्का एक बड़ा रोजगार का हब बन सकता है और लोगों की समस्याओं का समाधान हो सकता है। अब आगे इस सफर में और भी लोगों से बात करेंगे। फिलहाल मैं मौजूद हूं अकबरपुर के बावड़ी है यहाँ ऐतिहासिक, और उसके पास एक मंदिर है वास्के आसपास का इलाका है और यहाँ जो ग्रामीण हैं उन मतदाताओं से बात करते हैं कि पांच साल का जो विकास है वो किस तरीके से हुआ है और यहाँ जो स्थानीय सांसद रहे हैं उन्होंने पांच साल में क्या काम किया है, क्या जनता उनके कामों को जो उम्मीदें थी वो पूरी हो पाई है या नहीं हो पाई है। जी आप बताएं कि आपको क्या लगता है कि जो वर्तमान सांसद रहे हैं उनका कार्यकाल किस तरीके से रहा है?
हमारे यहाँ वर्तमान सांसद श्री बालकनाथ जी रहे हैं, उनका कार्यकाल हमारे अकबरपुर में भी उन्होंने विकास कराए, कुछ रोडों के पैसे दिए। हमारे साथ बालकनाथ जी का कार्यकाल ठीक रहा।
सरिस्का को लेकर के और यहाँ स्थानीय समस्याओं को लेकर के क्या कोई काम हो पाया है?
हमारे यहाँ सरिस्का का काम जो हुआ है, रोडों का काम जो हमारे यहाँ लोकसभा प्रतिशील इस टाइम भूपेंद्र यादव जी है जो मंत्री है, उन्होंने भी थानागाजी से लेकर हमारे ढाई पैड़ी तक का रोड का कार्य को उन्होंने ही करवाया है और पटना विभाग में उन्होंने काफी विकास करवाया है। यहाँ अलवर जिले में उनका सबसे ज्यादा यहाँ आना था और अलवर जिले को उन्होंने विकास कराया। हम उम्मीद यही करते हैं कि उन्हें हम जिता कर भेजेंगे यहाँ से और काफी अच्छा और विकास होगा हमारा क्षेत्र।
जी आप बताएं किस तरीके से देखते हैं यहाँ जो विकास को, राजनीतिक बात होती है, मेवात का ये इलाका है, यहाँ कई सारे बड़े मुद्दे रहे हैं, पिछले दिनों गोकशी का मुद्दा बड़ा हावी रहा था, किस तरीके से देखते हैं आप?
देखो जी, हमारे यहाँ ये जो इलाका है ग्रामीण है, ये अलवर के पास में लगता है। हमारे यहाँ गोकशी का कोई ऐसा मामला अभी तक यहाँ हुआ नहीं। ये रामगढ़ शहर में होता है मामला। लेकिन जो विकास की गंगा है, हम बोले मोदी सरकार के विषय में, तो हमारे हर क्षेत्र में विकास हुआ है और राष्ट्र धर्म के लिए जो काम करेगा वो सर्वोपरि माना जाएगा।
जी इनका जो मानना है वो कि आप किस तरीके से देखते हैं, युवा हैं, क्या आपको लगता है कि पिछले दिनों पेपर लीक के बहुत सारे मामले हुए हैं, भर्तियों में एक परीक्षार्थी अपनी तैयारी करता है लेकिन पता लगता है कि वो पेपर लीक हो गया?
हाँ, ऐसे हमने सुना है और ये हकीकत है, न्यूज़ में भी, न्यूज़ पेपर में भी देखा है जो ये तो गलत है, बहुत गलत है, ऐसे नहीं होना चाहिए। अभी दो हज़ार चौबीस चल रहा है, ये बहुत एडवांस जमाना है, तो इस टाइम में पेपर लीक होना बहुत शर्म का बात है ये।
आप बताएं आप किस तरीके से देखते हैं यहाँ सरिस्का का है, अगर टूरिज्म को बढ़ावा दिया जाए तो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष हजारों लोगों को रोजगार मिल सकता है, लेकिन हकीकत जितना सरिस्का को वो विंटेज नहीं मिल पाया है।
ऐसा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भाजपा पार्टी है जो गरीब को गणेश मानकर काम करने वाली पार्टी है, वो हमेशा युवाओं के हित में काम करती है, किसानों के हित में काम करती है, बेरोजगारों के हित में काम करती है। वो हमेशा चाहती है कि हमारे देश का एक एक व्यक्ति आगे बढ़े। जो अगर सरकारी रोजगार ना मिल पाए तो उन, उनके लिए स्वयं रोजगार की भी योजना उन्होंने की है। लोगों के लिए लोन उपलब्ध करा रही है, किसानों को सम्मान निधि योजना दे रही है, M S P M S P पर जो उन्होंने पैसे बढ़ाए उसका भी उन्होंने अच्छा काम किया है। किसानों को छह हजार रुपये के साथ दो हजार रुपये राजस्थान सरकार भी अब दे रही है।
यहाँ राहुल गांधी ने घोषणा की थी मालाखेड़ा का जो इलाका है अलवर ग्रामीण में कि किसानों की ऋण माफी को लेकर के, तो क्या किसानों की यहाँ ऋण माफी हो पाई?
भाई साहब, एक भी किसान की कोई ऋण ऋण माफी नहीं हुई पाई। ये झूठे वादे थे कि दस से लेके उल्टी गिनती गिने, दस दिन होने के बाद आपका सभी किसानों का संपूर्ण कर्जा माफी होगा, ये झूठ बोला। इसीलिए राजस्थान में उनका सफाया हो गया। और अब मैं बता देना चाहता हूं आपको, पूरी भारत से कांग्रेस मुक्त भारत होने जा रहा है।
जी, इनका कहना है कि अब यहाँ स्थानीय जो रोजगार की बात थी और एन सी आर का जो फायदा है वो उतना नहीं मिल पाया, लेकिन भविष्य में वो मिल पाएगा। नमस्कार, Voter Ke Saath Reporter कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राजेंद्र शर्मा और फिलहाल हम मौजूद हैं अलवर लोकसभा क्षेत्र के अलवर ग्रामीण विधानसभा के सिलीसेढ़ झील जो है यहां मौजूद हैं और यहां कुछ मतदाता जो हैं वो मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं कि जो वर्तमान सांसद यहाँ रहे हैं बाब, बालकनाथ, उनका जो पांच साल का कार्यकाल है वो किस तरीके से रहा है और उन्होंने जो विकास कार्य किए हैं, क्या जनता की जो उम्मीदें हैं उन पर पूरे हो पाए। सर, आप बताएं कि जो वर्तमान सांसद रहे हैं उनका जो विकास है, क्या वो आप संतुष्ट हैं?
नहीं, संतुष्ट हैं। उन्होंने कम से कम कुछ बिगाड़ा तो नहीं, ज्यादा नहीं किया। अलजे रहे वहाँ, जब लंबा चौड़ा उनका क्षेत्र था, उनने उन्होंने खुद का निजी हित कुछ नहीं किया जिस तरह से हमारे पूर्व सांसद ने किया था। अगर वो ध्यान देते तो आज ये नौबत थोड़ी आती।
आपके जो सांसद रहे हैं बालकनाथ, उन पर आरोप लगा है कि यहाँ ई एस आई सी जो मेडिकल कॉलेज है उसमें नियुक्तियों को लेकर के उनके जो रिश्तेदार हैं उन पर आरोप लगे थे घोटाले।
नहीं, वो तो राजनीति के नाटक हैं सारे, ऐसा कुछ नहीं था।
दिल्ली एन सी आर का कुछ फायदा मिल पाया है?
नहीं, कुछ फायदा नहीं मिल पाया।
हाँ, उसका क्या कारण है? कांग्रेस और बीजेपी दोनों की सरकारें रहती हैं, लेकिन अलवर
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, यही क्रिटिसाइज आम जनता के हितों को नुकसान पहुंचाती है बात ये।
अलवर से दिल्ली के लिए एक भी पैसेंजर ट्रेन नहीं है, उसके लिए क्या मानते हैं आप?
हाँ, कुछ गलतियां हुई भी हैं, ऐसा नहीं है कि अगर वो ध्यान देते तो बहुत सी कमियां हैं जो पूर्ति हो जाती है। और देखो, गलती तो भगवान से भी होती है, लेकिन ये नहीं कि आंख मीच करके जैसे हमारे पूर्व सांसद ने किया था ऐसा हुआ, ऐसा कुछ नहीं हुआ। फिर भी आदमी गए हैं, उनको संतुष्टि जवाब दिया है, सब कुछ हुआ। वहां तो एक धर्म के नाम के वहां पड़े रहते थे, पूरा उन्होंने कब्जा कर रखा था, कोई लेना एक न देना था भंवर जी भंवर जी के पास।
तो भंवर जी का क्या तुष्टिकरण की नीति रही थी आप?
बिल्कुल।
जी, आप बताएं कि आप किस तरीके से देखते हैं कि जो दिल्ली एन सी आर का फायदा है वो नहीं मिल पाया, क्योंकि सांसद का काम है वो बड़े विकास, वर्तमान सांसद कोई ऐसी योजना लेकर आए हैं जिसको कह सकते हैं ये बड़ी योजना लाए हैं?
क्या था कि <clears throat> पहले चुनाव में बाबा जी आ गए था, बालक वो मन चांदनाथ जी, उनको क्या मतलब विकास, क्या पता जनता कैसे दुखी है। और उसके बाद आ गए बालकनाथ, उसका चेला, पैसा की कोई कमी ना है उनके, अनाप शनाप पैसा है, मतलब जिसकी कोई सीमा नहीं है। काम करने वाला आदमी चाहिए जो यहाँ जनता का काम कर सके। आज अगर दस साल गए, दस साल में केंद्र में सरकार थी मोदी जी की, चाहता ना इतना विकास करा देता अगर कोई लोकल सांसद होता तो यहाँ का, पर लोकल सांसद नहीं होने के नाते हमें ये पीड़ा पीड़ा झेलनी पड़ी है। और शायद सौ बटा सौ परसेंट अब के लोकल सांसद बनेगा हमारे यहाँ का।
क्या कारण रहा कि जितेंद्र सिंह तीन लाख से भी अधिक वोटों से हारे? क्यों हारे? अगर इतना विकास किया तो हार का कारण क्या रहा?
वो हार का कारण ये था कि भाई वो आदमी पूरा दिल्ली बिजी रहा, दिल्ली दिल्ली में रहा बिजी, यहाँ लोकल आदमियों से संपर्क कम हुआ और लोकल से संपर्क कम हुआ, इस वजह से लोग थोड़ा सा नाराज हो गए साहब हमारे आते नहीं है, तो साहब वहाँ काम करवाने में बिजी थे और यहाँ जनता पे आए नहीं।
तो ये मान सकते हैं कि जो सांसद हैं वो चाहे बाहरी हो चाहे यहाँ स्थानीय हो, वो दिल्ली की राजनीति करते हैं, इसलिए जनता से दूर हो जाते हैं। जी आप बताएं कि क्या स्थिति आप देखते हैं कि जो राजनीति है वो उस लेवल पर जाती है जो यहाँ पर्यटन का जो क्षेत्र है इसका उतना विकास नहीं हो पा रहा है।
हकीकत जो है कि हमारे जो जनता के बीच में जब हम कार्य करने के लिए जाते हैं तो ये जितने भी नेता लोग हैं, जितने भी लोग बातें करते हैं, हकीकत में जमीनी हकीकत में कुछ नहीं होता। जैसा अभी हमारे मित्र ने बताया कि वो लोग केवल जिस सांसद का ये नाम ले रहे हैं उनके घर में तीन गेट थे, जनता वहां तक पहुंच ही नहीं पाती थी। यदि वो आती भी थी तो उन तीन गेटों को पार करने में उन्हें तीन दिन लगते थे, आम जनता उनसे मिल ही नहीं पाती थी। बालकनाथ जी का कम से कम यहाँ पे रहने का ये तो रहा, उन्होंने यहाँ स्थानीय मकान बनाया, सब कुछ यहाँ पे रहा, और जब भी कोई कार्यकर्ता उनसे मिलने गया या आम जनता मिलने गई तो उन्होंने सबकी पीड़ा सुनी। जैसा ये कह रहे हैं बहुत बड़े कार्य है, तो मैं आपको बताऊं कि अभी हमारे अलवर से लेकर सरिस्का होते हुए जयपुर जो रोड जाता है, ये हमारा देश आजाद हुआ तब से एन एच एट था, ये सब अभी माननीय सांसद जी की देन है कि इसको हमने अभी इसको फोर लेन करवाने के लिए जो एक सौ चौवन करोड़ रुपए सरकार ने दिए वो अभी दिए हैं। जैसा अभी हमारा एलिवेटेड रोड है जो सरिस्का से बनने जा रहा है, वो भी इन्हीं माननीय सांसद की देन है। जैसा ई एस आई हॉस्पिटल है, उसमें संभागीय ऑफिस बनाया है, कार्यालय जो है, वो भी इन सांसद की देन है। ये जो कहना है इन लोगों का, वो सब केवल चुनाव के रूप में जो लोगों का विरोध करना होता है, झूठा जो विरोध करना होता है, ये कह रहे हैं लोकल। तो जब लोकल की बातें यदि ये करते हैं तो लोकल के नाते मैं इनसे पूछना चाहता हूँ, मान लिया कि अब ललित यादव जी जो कांग्रेस के हैं, इनको ये लोकल कह रहे हैं, तो वो तो राठ के एरिया में है, तो वो यहाँ पे आके तो लोकल कैसे हो सकते हैं? जैसे यहाँ एम एल ए का चुनाव लड़ा है तो इन ये अपनी आवश्यकता के अनुसार लोकल और वोकल की बातें कर, वो भी बाहर ही है।
टीकाराम जूली है वो भी बाहर
जब इनको एम एल ए के चुनाव में जब टीकाराम जूली यहाँ से चुनाव लड़ा तो वो लोकल यहाँ पे हो गया, जबकि वो काठूवास का है, वो बाहरी क्यों नहीं है? जब इन ये अपनी आवश्यकता के अनुसार लोकल और वोकल दोनों बातों को जोड़ना शुरू कर देते हैं, ये कोई मतलब नहीं है इन लोगों का कि बाहरी है या लोकल है, ये सब अपने अपने तरीके से उन शब्दों को यूज करते हैं।
जी लोकल जो लोग हैं, ये जो इलाका है, अगर शायद दोनों सरकारें बीजेपी हो या कांग्रेस, अगर इस चीज पर ध्यान देती तो यहाँ के लोगों को रोजगार अधिक मिल सकता, पर्यटन को बढ़ावा मिलता।
बिल्कुल, अगर सरकारें ध्यान देती हैं, मैं तो अब भी कहूंगा जो माननीय हमारे सांसद साहब रहे हैं यहाँ से बालकनाथ जी, इन्होंने कभी भी इन प्रक्रियाओं पे ध्यान ही नहीं दिया कि ये हमारे आदमी को हम कैसे लाभ दिला सके। क्योंकि इतने बड़े मठ के मालिक है, वो मठ में ही बिजी रहते हैं, यहाँ जनता पे कभी आ ही नहीं पाए। आए तो कभी जैसे दौरा करके निकल गए, जनता से वाद विवाद वाद ही नहीं हो पाया कि जनता की बात क्या है। मैं तो ये कहना चाहूंगा, अगर विधायक बनता है, सांसद बनता है, तो उसको बनने के बाद में जनता के बीच में रह करके नहीं, एक जनता की मीटिंग बुला के भी हमें किस मुद्दे पे हमें काम करना चाहिए।
जनता की राय लेनी चाहिए।
ठीक, इनका कहना है इनका कहना है कि जो भी सांसद या विधायक जो बनते हैं उन्हें जनता की जो राय है वो लेनी चाहिए। जो यहाँ पर पर्यटक आते हैं सर, किस तरीके से यहाँ पर जो पर्यटक आते हैं उनकी जो बातें होती है विकास की, क्या आप संतुष्ट हैं कि यहाँ जो सिलीसेढ़ में
ये सिलीसेढ़ के अंदर कोई विकास नहीं हुआ टूरिस्ट को पर्यटक की तरफ से, क्योंकि यहाँ पर न तो रोड की व्यवस्था है, न यहाँ पर कोई लाइट है, प्रॉपर लाइट नहीं आती है और टूरिस्ट परेशान होते हैं। न यहाँ पर नेटवर्क की व्यवस्था है, नेटवर्क एक नेटवर्क है जियो का ओनली, बाकी टूरिस्ट का एयरटेल आता है, वो पूरा नेटवर्क नहीं, वाईफाई सुविधा नहीं है। टूरिस्ट की यहाँ संतुष्टि के लिए कोई सुविधा नहीं है, किसी सरकार ने कोई सुविधा नहीं करी। ये टूरिस्ट सिलीसेढ़ ऐसी पॉइंट है, यहाँ दुनिया दूर दूर विदेश दूर तक आप पर्यटक आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पर्यटकों को बढ़ावा के लिए कोई सरकार ने कोई काम योजना नहीं की।
एक बड़ा विजन लेकर के काम किया जाए तो यहाँ पर जितना ज्यादा विकास होगा तो उसका फायदा मिल सकता है सरिस्का और सिलीसेढ़ को।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, इसका फायदा टूरिस्ट को मिलेगा और यहाँ के आम जनता को, पब्लिक को फायदा मिलेगा। अगर टूरिस्ट यहाँ पर अच्छा ज़्यादा तादाद में आएंगे, विकास होगा तभी टूरिस्ट आएंगे। ये।
जी, अभी इनसे बात हुई तो विकास की बात होगी। अगर पर्यटकों को यहाँ पर रोजगार मिल सकता है तो उसको प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लाखों लोगों को रोजगार मिल सकता है और इसका वजह से यहाँ जो लोग हैं जो पहाड़ी इलाकों में रहते हैं उनकी आमदनी बढ़ सकती है। राजेंद्र शर्मा, अलवर।